आज मैं Philips air fryer में French fries बनाने वाली हूँ। सबसे पहले Air fryer को प्री हीट करेंगे और इसका टेम्परेचर मैं सेट कर रही हूँ 200 पे और इसका टाइमर सेट कर रही हूँ पाँच मिनट के लिए। प्री हीट के पाँच मिनट के बाद it is ready to use now. अब इसमें French fries ऐड करेंगे। मैंने यहाँ McCain की French fries ली है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। ये लगभग 300 ग्राम French fries हैं जिनको मैं एयर फ्राई करने वाली हूँ। अब टोंग की हेल्प से फ्राइज़ को एक बार सेट कर देंगे बास्केट में। ध्यान रखिएगा कि एयर फ्रायर हॉट है। अब मैं इसमें one fourth teaspoon oil add कर रही हूँ। फिर से टोंग की हेल्प से एक बार ऑयल को मिक्स कर देंगे। अब Air fryer को बंद कर देंगे और टाइमर को सेट कर देंगे 15 मिनट पे और टेम्परेचर सेट रहेगा 180 डिग्रीज़ पर। लगभग पाँच से सात मिनट के बाद टोंग की हेल्प से एक बार फ्राइज़ को अलट पलट कर देंगे, जिससे कि सभी फ्राइज़ इक्वली कुक हो जाएं। अब पाँच से सात मिनट हो गए हैं और एक बार Air fryer को खोल के फ्राइज़ चेक कर लेते हैं कि कितनी कुक हो गई हैं। ये देखिए काफ़ी हद तक ये सॉफ्ट हो गई हैं। अभी बाकी का टाइमर कंप्लीट होने देते हैं। अब इसका टाइमर कंप्लीट हो गया है और इसकी इंडिकेटर लाइट भी बंद हो गई है और ये बेल का साउंड इसका फिनिशिंग साउंड है। अब अपनी फ्राइज़ चेक कर लेते हैं और ये एकदम परफेक्ट गोल्डन ब्राउन कलर की जैसी हमको चाहिए थी वैसी रेडी हो गई हैं। सो अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। मैंने इनको थोड़ा सॉफ्ट रखा है, आप चाहें तो इनको और कुक कर सकते हैं। French fries रेडी हो गई हैं। अब आप इस पर चाट मसाला स्प्रिंकल करके और केचप के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a good day.